हलो दोस्तों आज हम जानेंगे चिंटियों से जुड़े कुछ जानकारी कुछ चिटियें की बिल जमीन से दो फिट गहरे होते हैं रानी चिटी का आकार अन्य चिटियों की तुलना में बड़ा होता है सभी चीटियों के पंक नहीं होते केवल नर और रानी चीटियों के पंक होते है केवल रानी चीटियों को प्रजजन से सक्ख्यम होती है इनकी मुख्य भूमी का हजारों अंडे देने की है जिस से उनकी कोलोनी मजबूत और सक्तिसाली बनी रहे नर चीटियों का मुख्यकार मत्र रानी चीटी से संभोग करना होता है उसके बाद ये अधिक दिनों तक जीबित नहीं रहते रानी चीटी की मुरुत्य के बाद कोलोनी की बाकी चीटियां अधीक समय तक जिन्दा नहीं रहती बेवी कुछ महिनों में मर जाती है चीटियों सुझारू प्रभुति की होती है यदि उनमें लड़ाई हो जाए तो वो मरते दम तक हार नहीं मानती और लड़ती रहती है मनने के बाद चीटियों के सरीर में इसे एक केमिकल निकलता है जिससे अन्य चीटियां ये जान लेते हैं कि बहुँ चीटी मर चुका है मन्नी के बाद चीटियों के सरीर से निकला केमिकल यदी दूसरे चीटियों पर डाल दिया जाए तो अन्य चीटियां उन्हें भी मरा समझने लगेंगी पृतिवी पर मन्नी से और चीटियां ही है जो अपना भोजन सयम संक्चय करके रखते हैं